हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं बना रही हूँ व्रत में खाने के लिए kuttu ki pakodi और लोकी का रायता। तो उसी की रेसिपी आज मैं आप सभी के साथ शेयर करूँगी। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। तो सबसे पहले मैंने लौकी ले लिया है, इसको अच्छे से धोकर छील लिया है, ये देखिए। और उसके बाद मैं लौकी को कद्दूकस में घिस लूँगी। और घिसने के बाद सबसे पहले हम अपने लौकी को उबलना रख देंगे और उसके बाद पकौड़ियों की तैयारी कर लेंगे। तो अब ये देखिए, ये हमारी लौकी घिस गई है। तो अब हम इसको एक भगोने में थोड़ा सा पानी चढ़ाकर उबलने के लिए रख देते हैं। तो जब तक हमारा लौकी उबल रहा है तब तक हम अपने आलू की पकौड़ी बनाने के लिए आलू को धोकर अच्छे से छीलकर काट लेते हैं। अभी देखिए, चार चार पीस में इस तरीके से मैं चौकोर पीस में आलू को काट लूँगी। मैं आलू की पकौड़ियाँ इसी तरीके से बनाती हूँ, चौकोर पीस की मुझे अच्छी लगती हैं। तो आप अपनी पसंद के अनुसार शेप कट कीजिएगा। ये मैंने तीन हरी मिर्च ले ली है और इनको बिल्कुल बारीक बारीक काट लूँगी। देखिए, पकौड़ियाँ थोड़ी सी तीखी अच्छी लगती हैं तो इसलिए मैं हरी मिर्च थोड़ी ज़्यादा डाल रही हूँ। ये पकौड़ियों के लिए आलू तैयार हैं। तो हम अपनी लौकी देख लेते हैं। देखिए, लौकी का भी कलर चेंज हो गया है। तो ये भी हमारी लौकी उबल गई है। तो जब ये पूरी तरह से उबल जाएगी तो इसको हम एक छन्नी में निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। देखिए, कभी भी गर्म लौकी दही में नहीं डालते हैं क्योंकि उससे दही फट जाती है और उस रायते का टेस्ट ख़राब हो जाता है। तो इस तरीके से छन्नी में ही निकाल दिया। अब इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं साइड में। अब ये मैंने देखिए दही ले ली है, ये ले लिया मैंने जीरा साबुत और एक हरी मिर्च काट ली है। और अब इसको मैं सिल पर, सिलबट्टे पर पीस लूँगी। देखिए, कभी भी जब आप रायता बनाएं तो सिलबट्टे पर इस तरीके से बनाकर देखिए तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। एक तरीके से हम रायता बनाते हैं जीरे को तवे पर भूनकर मसल कर उसको डाल लेते हैं, लेकिन जो टेस्ट इसका आता है वो टेस्ट उसका नहीं आएगा। तो आप एक बार ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। अच्छे से बारीक करके हम दोनों चीज़ों को पीस लेंगे। अगर आप नॉर्मली रायता बना रहे हैं तो आप उसमें पुदीना भी डाल सकते हैं इसी तरीके से पीस कर। अब ये हमारा तैयार है, लौकी भी उबल गया है। हमने इसे हाथ से टाइट करके निचोड़ लिया क्योंकि मैं यहाँ पर दही का रायता बना रही हूँ। अब इसमें डाल दिया मैंने सेंधा नमक और ये मैंने लौकी को डाल दिया इस तरीके से हाथ से मसल कर। और ये अब डाल दूँगी इसमें मैं अपना पेस्ट और इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी।
ये देखिए तो अब हमारा रायता तैयार है। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है रायते से और चटपटा बहुत ही अच्छा रायता हमारा तैयार हुआ है। तो अब रायते को हम साइड में रख देंगे और पकौड़ियों की तैयारी कर लेते हैं। अब आलू में डाल दिया है मैंने कूटू का आटा। यहाँ पर मैंने तीन आलू लिए थे, तीन आलू में एक कटोरी मैंने कूटू का आटा डाला है। यहाँ मैं तीन से साढ़े तीन चम्मच डाल दूँगी इसमें नमक और ये डाल दिया मैंने थोड़ा सा साबुत धनिया। साबुत धनिया से पकौड़ियों का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा साबुत धनिया डालने का। तो अभी इसमें डाल दिया मैंने पानी और अच्छे से हाथ से मिक्स कर लेंगे। देखिए थोड़ा सा पानी ज़्यादा ही डालिए जिससे कि पकौड़ियों पर ये कूटू का आटा अच्छे से लिपट जाए। अगर पानी कम डालेंगे तो कूटू का आटा अच्छे से पकौड़ियों के साथ मिक्स नहीं होगा। तो थोड़ा सा पानी देखिए इस तरीके का हमें तैयार करना है। तो अब ये डाल दिया है मैंने सनफ्लावर ऑयल कढ़ाई में। देखिए यहाँ पर मैं सनफ्लावर ऑयल का यूज कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो देसी घी में भी बना सकते हैं, लेकिन रिफाइंड यूज़ नहीं करना चाहिए। जो सोयाबीन वाला रिफाइंड आता है वो व्रत में नहीं खाते हैं। तो यहाँ पर मैंने सनफ्लावर ऑयल वाला यूज किया है, ये व्रत के लिए अलग से आता है। तो अब हमारा ये गर्म हो गई है चिकनाई, तो इसमें डाल देंगे हम अपनी कूटू में मिली हुए आलू इस तरीके से। और ये हैवी कढ़ाई है तो इस पर हम फुल गैस में भी बना सकते हैं, और अगर आपकी हल्की कढ़ाई है तो उसमें आप मीडियम गैस पर इन्हें गोल्डन होने तक फ्राई कर लीजिए। देखिए जितने अच्छे से आपके कूटू की पकौड़े सिकेंगी उतना ही ज़्यादा उनका टेस्ट आएगा, उतनी ही क्रिस्पी वो बनेंगी। तो इन्हें अच्छे से पका लेना है। ये देखिए बिल्कुल खिली खिली हमारी पकौड़ियाँ बनी हैं, एक दूसरे के साथ चिपकी हुई नहीं है ये। तो इसी तरीके से एक एक आलू की अलग अलग पकौड़ियाँ हमें बनानी है। तो अब हमारी ये पकौड़ियाँ सिक गई हैं, अच्छे से तैयार हो गई हैं। तो इन्हें साइड में इस तरीके से करके हम एक पेपर पर निकाल लेंगे। इनमें जो भी एक्स्ट्रा चिकनाई होगी वो पेपर पर निकल जाएगी। तो ये देखिए पकौड़ियाँ हमारी तैयार हैं गर्मा गर्म। ये देखिए इसी तरीके से मैं अपनी सारी पकौड़ियाँ बना लूँगी। ये देखिए पकौड़ियाँ तैयार हैं गर्मा गर्म सर्व करने के लिए। तो अब ये मैंने लगा लिया थाली रायते के साथ पकौड़ियाँ, ये चटपटा रायता। आप भी ट्राई कीजिए एक बार और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। Thank you so much.